नमस्कार, मैं भाषा और आज न्यूज़ क्लिक के खोज ख़बर कार्यक्रम में हम बात कर रहे हैं उन भारतीय नागरिकों की जो सड़कों पर देश को बचाने के लिए निकले हुए हैं। वे एक दूसरे का हाथ थामे हुए हैं, बड़े तादाद में इनमें महिलाएं हैं। वे महिलाएं जिनके नाम आप और हम नहीं जानते, लेकिन हम जानते हैं उनके चेहरों पर लिखे हुए हिंदुस्तान के नाम को। वे सब चाह रहे हैं वतन की मिट्टी को बचाना, ठीक उसी हौसले के साथ जिस तरह से भगत सिंह ने देश को बचाने की बात कही थी। और देखिए किस तरह से एक के बाद एक दूसरी कड़ी जुड़ती जा रही है और वे देश की राजधानी में पानी की बौछार, पुलिस की लाठी खाते हुए प्रवेश कर ही आए हैं। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग इन किसानों और इन मजदूरों के पक्ष में ना हों। बहुत संभव है कि आपको लगता हो कि इनके मांगें जायज़ नहीं हैं और ऐसा मानने का आपको हक है। ठीक उसी तरह से जैसे इन किसानों को और इन मजदूरों को अपनी मांगों को उठाने का हक देश का संविधान देता है। फिर भी आपसे गुजारिश है, ध्यान से इन फोटो और वीडियोस को देखिए आप। इनमें आपको दिखाई देगा हिंदुस्तान का दिल जो धड़क रहा है उनके चेहरों में, उनके पैरों में, उनके तमाम तरह के नारों में, जिसमें वह मांग कर रहे हैं कि वतन पर जो उनका हक है वह किसी और के हक से बड़ा या छोटा नहीं है। आप देखिए इस नौजवान को, जिसके बारे में, जिसके वीडियो को बहुत वायरल हुआ बताया जा रहा है, लेकिन साथ ही इसकी ट्रोलिंग भी ज़बरदस्त हो रही है। लोग कह रहे हैं कि अरे ये कैसा किसान है जो अंग्रेज़ी में रिवोल्यूशन की बात कर रहा है। वह बता रहा है कि किसान और किसान के साथ खड़ा हुआ नौजवान किसान एक दूसरे ढंग का भारत बनाना चाहता है, उसकी आंखों में सपना है। आप उसके पक्ष में हो या विपक्ष में, लेकिन उसकी बात सुनना बेहद ज़रूरी है। और ठीक उन्हीं के साथ यह बूढ़ी दादियां, नानियां जो लाठी टेक कर आई हैं सैकड़ों किलोमीटर का रास्ता तय करके, इन्हें देखकर बहुतों को Delhi के शाहीन बाग की दादियां और नानियां याद आई होंगी। और शायद यह बेवजह नहीं है कि इन दोनों के बीच का जो रिश्ता है वो दिनों दिन पुख्ता होता जा रहा है।
अब आप देखिए कि किस तरह से इन किसानों की मदद के लिए खाना आ रहा है मस्जिदों से, और लोग याद कर रहे हैं कि जब शाहीन बाग में लोग धरने पर बैठे थे नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ, उस समय गुरुद्वारा अपना द्वार खोल चुका था, लंगर चल रहा था यहाँ पर, और शायद यही भाईचारा और इसी में बसता है भारत। अब देखिए इस अन्नदाता का दिल, इन मजदूरों का दिल, जो लोग उन पर लाठी बरसा रहे हैं, जिन्होंने बड़े-बड़े गड्ढे खोदे हैं ताकि वे देश की राजधानी तक ना पहुंच सकें, वे उन्हें ही लंगर में खाना खिला रहे हैं। यह है भारत का किसान और भारत का दिल यहीं पर बसता है। और ऐसे में ही यह छोटा सा वीडियो भी देखना ज़रूरी है, जहां पर आम भारतीय नागरिक केला, पानी, फल, छोटा-मोटा खाना, बिस्किट लेकर इन किसानों के स्वागत में खड़ा नज़र आता है, बिना किसी पब्लिसिटी स्टंट के, बिना दस बार कपड़े बदले हुए या बिना हाथ जीप में हिलाते हुए अदृश्य लोगों को बाय बाय या हाय हाय करते हुए। यहाँ है भारत, और यह भारत इस मोदी सरकार को दिखाई नहीं दे रहा। शायद यही वजह है कि इतनी मुश्किलों के बावजूद किसान, मजदूर तमाम जोखिम उठाते हुए देश की राजधानी में दस्तक देते हैं और केंद्र सरकार के मंत्री उन्हें सलाह देते हैं कि वे वापस चले जाएं। वे शुरू में सुनना नहीं चाहते, लेकिन धीरे-धीरे जब देखते हैं कि उनके पक्ष में माहौल बन रहा है और उनका प्यारा मीडिया भी तमाम तरह की कोशिशों के बावजूद एक निगेटिव कवरेज, निगेटिव परसेप्शन या अवधारणा बनाने में सफल नहीं हो पा रहा, तब इन्हें प्रवेश मिलता है अपनी इनकी बनाई हुई, इनकी कमाई पर चलती हुई देश की राजधानी Delhi में। इन फोटो और वीडियो के ज़रिए हमने आपको बताया कि हिंदुस्तान में जो अन्नदाता है, हिंदुस्तान को चलाने वाला मजदूर है और इसके पक्ष में जो लोग खड़े हैं वह कैसे जिंदा रहने की कोशिश कर रहे हैं और अपनी आवाज़ उठाने की कोशिश कर रहे हैं। और इसी बीच एक बहुत दिलचस्प कार्टून जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं वह है सतीश आचार्य का बनाया हुआ कार्टून। आपको याद होगा पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने आवास पर मोर को दाना खिला रहे थे। इस कार्टून में भी मोर है, जिसके पीछे छुपे हुए राजसत्ता के लोग पूछते हैं, क्या वे चले गए?
वाकई वे कहाँ गए? इसी बीच खबर आती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस समय देश के किसान देश की राजधानी में अपनी आवाज़ गुंजाने के लिए आए हैं, उस समय वे गए हैं मुआयना करने कहीं दूर। वे गए हैं मुआयना करने कि कोरोना से लड़ने के लिए जो वैक्सीन तैयार की जा रही है उसका हाल क्या है। शायद यही वजह है कि इस समय सोशल मीडिया पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब 2014 में चुनाव लड़ रहे थे, पूरी की पूरी तैयारी चल रही थी, तो उनका जो पोस्टर था, बहुत हुआ किसानों पर वार, अब की बार मोदी सरकार, लोग ट्वीट कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं और पूछ रहे हैं, मोदी जी जब किसान अपना दुख दर्द आपसे साझा करने आए हैं तब आप कहाँ भागे भागे फिर रहे हैं, क्यों नहीं सुनने को तैयार हैं उनका दुख दर्द। शायद देश का जो हाल है, जिस तरह से अर्थव्यवस्था गंभीर रूप से संकटग्रस्त है, मंदी को आधिकारिक तौर पर सरकार ने माना है, जीडीपी सात दशमलव पाँच फीसदी की नकारात्मक दर दर्ज कर रही है। ऐसे में किसानों और मजदूरों की बुनियादी मांगों की अवहेलना करके मोदी सरकार और बाकी जो राज्य सरकारें भाजपा के नेतृत्व में चल रही हैं, वह बता रही हैं कि उनका एजेंडा किस तरह से कॉरपोरेट के पक्ष का एजेंडा है। किसान और मजदूर जब देश की राजधानी में दस्तक दे रहे हैं, स्ट्राइक पे जा रहे हैं, उस समय भला हमारा जो प्यारा मीडिया है वह अपनी भूमिका से कैसे बच सकता है? वह बखूबी निभा रहा है। आप देखिए, चाहे वो जी न्यूज़ हो या बाकी टीवी चैनल, वे खुलेआम यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यह किसान किसान नहीं है। वे नज़र ज़रूर किसान आ रहे हैं, लेकिन वे हैं खालिस्तानी। और एक के बाद एक प्रोग्राम इसी लाइन पर पेश करने की पूरी कोशिश ये जो महान मीडिया है, जिसे आप और हम गोदी मीडिया भी कह सकते हैं, यह कर रहा है। और चलते चलते एक छोटा वीडियो आपके साथ हम साझा करते हैं। यह वीडियो जो है यह 83 साल के फादर स्टेन स्वामी का है, गिरफ्तारी से पहले का। एनआईए ने गिरफ्तार किया भीमा कोरेगांव मामले में। और बहुत दिलचस्प बात यह है कि इस शख्स ने मांग की कि उनको पार्किंसन है। आप देखेंगे इस वीडियो में भी जो उन्होंने गिरफ्तारी से पहले सुप्रीम कोर्ट के वकील प्रशांत भूषण के पक्ष में रिकॉर्ड किया था, उसमें किस तरह से उनका हाथ हिल रहा है। यह शख्स मांग करते हैं कि उन्हें एक सिपर दिया जाए। उनका हाथ हिलता है, वह जेल में अपने आप पानी या चाय नहीं पी पाते। और डेढ़ दो महीने होने के बाद इस देश का महान लोकतंत्र, देश की महान न्याय प्रणाली जो सेलिब्रिटी पत्रकारों के लिए तो तुरंत तुरंत सुनवाई करती है और उनकी पर्सनल लिबर्टी पर सब कुछ दांव लगा देती है, इस 83 ईयर ओल्ड तिरासी साल के बुज़ुर्ग व्यक्ति के लिए एक सिपर तक सुनिश्चित नहीं कर पाती। यह आलम इस देश में न्याय व्यवस्था का है। और अंत में यह तस्वीर जो एक अलग ढंग की शुरुआत करती हुई तस्वीर है, इस तस्वीर में दुनिया की दो अहम शख्सियतें हैं। पहली है फुटबॉल के बहुत महानतम खिलाड़ी डिएगो माराडोना की, और उनके साथ हैं क्यूबा को अलग ढंग का वितान देने वाले, अलग मुकाम तक पहुंचाने वाले क्रांतिकारी नेता फिदेल कास्त्रो की। आप देखें कि फिदेल को किस तरह से डिएगो दिखा रहे हैं कि उन्होंने पैर में उनका टैटू बनाया हुआ है। यह दोनों ही लोग अमरीकी साम्राज्यवाद के खिलाफ आजीवन संघर्ष करते रहे। हाल में ही अभी हमने माराडोना को खोया और उसके बाद जिस तरह से अलग-अलग ढंग से लेख उनके सामने आए और अमेरिका का जो सत्ताशाली वर्ग है वह उस पर चुपचाप रहा, एक भी ट्वीट नहीं आया, उससे लगता है कि अलग दुनिया की लड़ाई जो लड़ी जा रही है उसमें बहुत तीखे संघर्ष हैं, लेकिन यह दुनिया मुमकिन है और अपनी शर्तों पर जो लोग जीना चाहते हैं, इस दुनिया को बदलना चाहते हैं, उन्हें बेहद सम्मान से दुनिया याद करती है। शुक्रिया।